नमस्ते, नमस्कार, मेरा नाम है संदीप कुमार शुक्ला, आप देख रहे हैं wifistudy Live YouTube channel. रात को बज चुके हैं 12 और 12 बजे मैं आपके सामने हाजिर होता हूं शानदार जानदार क्लास लेकर के, बेहतरीन क्लास लेकर के, स्पेशल टॉपिक की क्लास, ऑल एग्जाम के लिए यह क्लास इंपॉर्टेंट है। क्लास को स्टार्ट करेंगे। आज हम एक वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे, महत्वपूर्ण राजा, वंश और उनकी राजधानियां। लगातार सवाल यहां से पूछते हैं। खजाना वाली क्लास लगातार रेगुलर आप लोगों के लिए चल रही है। क्लास को स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि SSC एमटीएस 2023 को टारगेट करके हम लोग एक नई इन्वेंशन लेकर के आए, नई चीज लेकर के आए हैं। मैं और रोहित सर, मैं पॉलिटी और रोहित सर हिस्ट्री, शानदार फाइट, क्वेश्चन आंसर की शानदार फाइट कल होगी सुबह साढ़े नौ बजे, मतलब 26 अप्रैल को सुबह साढ़े नौ बजे मैं और रोहित सर हाजिर होंगे शानदार क्वेश्चंस के साथ। शानदार शानदार होगी नॉलेज की बैटल, नॉलेज का बैटल होगा आपका इसी चैनल पे, wifistudy Live YouTube channel पे। क्लास को शुरू करते हैं। आपको क्लास का टाइम टेबल बता दूं, आप लोगों सभी लोग हालांकि पता है क्लास का टाइम टेबल, फिर भी एक बार क्लास का टाइम टेबल नोट कर लीजिएगा कि सुबह दोपहर को 12 बजे मेरी होती है स्पेशल क्लास करंट अफेयर्स की, ऑल एग्जाम को फोकस करके पढ़ाता हूं, जहां पर मैं आपको पिछले दो साल का पूरा करंट अफेयर्स करा रहा हूं। रात को 10 बजे होता है बेहतरीन शानदार स्पेशल क्लास, जहां पर चार टॉपिक हो चुके हैं, हड़प्पा सभ्यता, वैदिक सभ्यता, बौद्ध रिलीजन और डीपीएसपी वाला टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा रात को 12 बजे होता है स्पेशल gk खजाना, ये वाली क्लास जहां पर स्पेशल टॉपिक कराता हूं। ये तीनों क्लासेस ऑल एग्जाम के लिए हैं, बिल्कुल शानदार तरीके से, ठीक है। चलिए तो क्लास को शुरू करते हैं। आज क्लास का हमारा टॉपिक है क्या? आज हम टॉपिक कवर करने वाले हैं महत्वपूर्ण वंश और उनकी राजधानी। फाउंडर जो संस्थापक हैं वो वाला वीडियो मैंने कल कर दिया है, आपने देख लिया होगा, नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। अब हम बात करते हैं अब राजधानी की, कौन कौन से वंश की कौन कौन सी राजधानी है। बिल्कुल सिंपल तरीके से याद कराऊंगा, आसान तरीके से आप चीजों को याद कर लेंगे। क्लियर? चलिए, सबसे पहले वंश आता है हर्यक वंश, हर्यक dynasty, हर्यक वंश। हर्यक वंश जो है, जो हर्यक dynasty है, इसकी राजधानी कहां है? बिल्कुल सिंपल है। या एक तरीका याद करने का सीधे कि हर्यक वंश की राजधानी राजगृह है, एक तरीका यह है। और दूसरा तरीका है हरा, हरा, हरा मतलब हा मतलब हर्यक, रा मतलब राजगृह। दो तीन बार बोलिएगा, रिपीट करोगे, दो तीन बार रिवीजन करोगे तो याद हो जाएगा। हरा, हर्यक राजवंश, राजगृह। दूसरा आता है शिशुनाग। जो नाग होता है विषैला होता है। नाग, नाग काटेगा तो मिठाई तो देगा नहीं, मीठी मीठी, चाय पिला देगा आपको, चाय भी नहीं पिलाएगा ना, विषैला होता है नाग, विषैला होता है। तो नाग से हो जाएगा शिशुनाग। और विषैला विशाली, विषैला विशाली, विषैला विशाली, क्लियर है। तीसरा आता है आपका नंदवंश। जो नंदवंश है इसकी राजधानी पाटलिपुत्र है। चार, तीन चार ऐसे dynasty हैं, तीन चार ऐसे वंश हैं जिनकी राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र थी। वो कौन कौन से हैं? बिल्कुल सिंपल से एक लाइन लिख रहा हूं, नोट कीजिएगा। लाइन लिख रहा हूं मैं कि मौन का गुप्त पुत्र, मौन का गुप्त पुत्र, मौन का गुप्त पुत्र कौन है? शुंग है, शुंग है। कौन है? शुंग है। फिर से हरा, हा मतलब हर्यक, बी रा मतलब राजगृह। नाग विशाला है, नाग मतलब नाग शिशुनाग और विशाला मतलब विशाली। अगली ट्रिक है मौन का गुप्त पुत्र शुंग है। मौन, मौ में मौ से हो जाएगा मौर्य वंश, मौ से मौर्य वंश। ना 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 से हो जाएगा नंद वंश, नंद dynasty. उसके बाद में गुप्त, आगे देखिएगा तो यहां पर गुप्त आएगा कहीं पे, आगे आगे कहीं पर गुप्त होगा, अभी बता दूंगा आपको मैं। तो गुप्त dynasty. और अगला है आपका शुंग, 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 शुंग से शुंग dynasty. मौन का गुप्त पुत्र शुंग है। मौ मतलब मौर्य वंश, ना मतलब नंद वंश, गुप्त मतलब गुप्त वंश और शुंग मतलब शुंग वंश, शुंग dynasty. चार वंश जो है इनका राजधानी पुत्र, पुत्र मतलब पाटलिपुत्र हो जाएगा। मौन का गुप्त पुत्र शुंग है, पुत्र मतलब पाटलिपुत्र और मौन मतलब मौर्य, ना मतलब नंद और गुप्त मतलब गुप्त और शुंग मतलब शुंग। ये चार dynasty जो है इनका राजधानी क्या है आपका? पाटलिपुत्र है। यहां पर नंद और मौर्य लिखा है, पढ़ सकते हैं इसको पाटलिपुत्र को, और शुंग का ही पाटलिपुत्र है, आगे गुप्त भी लिखा होगा। क्लियर? चलिए उसके बाद में अगला आता है कण्व वंश। अच्छा एक और चीज, हाँ यहां पे एक और ट्रिक याद कीजिएगा, ये जो का लिखा है मौन का, का मौन का गुप्त पुत्र शुंग है। मौ मतलब मौर्य, ना मतलब नंद और का, का मतलब हो जाएगा कण्व, कण्व dynasty, कण्व वंश। इसका भी क्या है आपका? पाटलिपुत्र है। तो मौर्य वंश, नंद वंश, कण्व, गुप्त और शुंग, पांचों dynasty का फाउंडर, का राजधानी क्या हो जाएगा? पाटलिपुत्र हो जाएगा। अगला आता है सातवाहन dynasty. सातवाहन कैसे याद करेंगे? यह है भैया देखो अभी एग्जाम के सात दिन बचे हैं, SSC एमटीएस के एग्जाम सात दिन आपके पास, और सात दिन में अगर आपने ठान लिया तो ठान लिया तो ठान लिया, फिर तो सिलेक्शन पक्का है। मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। एक बार मन में अगर आपने ठान लिया सात दिन में तो निश्चित रूप से निकल जाएगा। आपको सात दिन में ठानना पड़ेगा। तो सात से सात वाहन और ठान से प्रतिष्ठान, तो दोनों चीज अच्छी है। तो बिल्कुल सही बोला मैंने कि ठान लोगे तो निकल जाएगा। सातवाहन ठान। कुषाण का हो जाएगा पुरुषपुर। कैसे याद करोगे? कुषाण का पुरुषपुर याद करने का तरीका ऐसा है कि जो पुरुष होता है वो क्या करता है बेचारा, खुश रहने की कोशिश करता है, खुश रहता नहीं है, है ना। यह हालांकि महिलाओं के साथ भी ऐसी है। इंसान दुनिया में इंसान कोई खुश नहीं है, चाहे आप हो चाहे मैं हूं, सबके साथ कोई ना कोई समस्याएं होती हैं, हमें कोशिश करना पड़ता है, खुशियां ढूंढनी पड़ती हैं। तो पुरुष खुश रहता है, खुश नहीं रहता, जो भी आपको अच्छा लगे कर लेना। पुरुष से हो जाएगा आपका क्या, पुरुषपुर, और खुश से हो जाएगा खुशाण। कुषाण खुशाण कुषाण कुषाण, दो तीन बार बोलोगे राइमिंग बैठ जाएगा आपका। नेक्स्ट आता है आपका गुप्त। गुप्त का पाटलिपुत्र बता दिया था आपको। अगला है आपका हूण। हूण वंश का है श्यालकोट। क्या है? हूण dynasty का क्या है आपका? श्यालकोट है। कैसे याद करोगे? वैसे भाई हूण ने कोट पहना, हूण ने कोट पहना, हूण ने क्या पहना? कोट पहना, तो हूण से हो जाएगा हूण और कोट से हो जाएगा श्यालकोट। अगला आता है वर्धन।
देखो, अगर कोई इंसान थक गया है तो उसका उत्साहवर्धन करना चाहिए कि भाई तुम थक गए हो, कोई दिक्कत नहीं, तुम्हारा उत्साहवर्धन होगा। अब मेरी देखो, मैं दिन में क्लास लेता हूं सुबह तो मेरा आंखें ठीक रहती है, शाम तक आते आते आप देखते होंगे मेरी आंखें ब्लिंक किया करती हैं। क्यों क्यों? क्योंकि मेरे को ड्राइनेस की प्रॉब्लम है। तो रात तक आते आते मैं कितना भी चश्मा लगा लूं, कितनी भी आई ड्रॉप डालूं, रात को मेरी आंखें गड़ना, शाम को आंखें गड़ना शुरू हो जाती हैं। आप देखते होंगे आजकल मैं क्लास में पढ़ाते टाइम ये ये बार बार करना पड़ता है, ब्लिंक करना पड़ता है, हाई ब्लिंक करना पड़ता है, क्योंकि आंखों में दिक्कत होती है लाइट का। अब जहां पर मैं खड़ा हूं तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह बड़ी लाइट्स लगी हैं। अब अंदाजा लगा लो बारह बड़ी लाइट्स में क्या हो रहा होगा, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, ठानना पड़ेगा, है ना। मैं अगर उत्साहवर्धन, मैं अगर थक गया हूं तो आप मुझे उत्साहवर्धन कीजिए, नहीं से कोई दिक्कत नहीं। आप चश्मा लगाओ, आई ड्रॉप डालो। जैसे अभी क्लास में आते समय चश्मा भूल गया मैं, इसका चश्मा नहीं लगाया आंखों मैंने, शाम को अर्जेंट है, चश्मा लगानी पड़ेगा मेरे को, ठीक है। और चश्मा पावर वाला नहीं है, लाइट वाला चश्मा है, ठीक है। तो कोई अगर थक जाए तो उसका उत्साहवर्धन कीजिए, वर्धन से हो जाएगा वर्धन वंश, और थक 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 से हो जाएगा था मतलब थानेश्वर और का मतलब कन्नौज, था मतलब थानेश्वर, का मतलब कन्नौज। नेक्स्ट आता है आपका पांड्य वंश। पांड्य वंश का है आपका मदुरई। क्या है? पांड्य वंश का आपका मदुरई है। याद करने का तरीका है कि जो पांडे जी हैं वो बड़ा मधुर बोलते हैं, मधुर है ना, वो दबंग मूवी में था ना पांडे जी, पांडे जी, वो पांडे जी बड़ा मधुर मधुर बातें करते थे कि हम आपको बताएं, ऐसे करके, ठीक है। अगर आता चोल, चोल का हो जाएगा तंजौर। कैसे याद करोगे भाई? जो चोर है उसने तिजोरी तोड़ दी, चोर ने क्या किया? तिजोरी को तोड़ दिया, तिजोरी को। चोर का काम क्या है? चोर यही करेगा ना, तिजोरी तोड़ेगा। चोर मतलब चोल और तिजोरी मतलब तंजौर, याद करने का तरीका है। अगला है पल्लव वंश। पल्लव dynasty का है कांचीपुरम। पल्लव dynasty का क्या है आपका? कांचीपुरम। जो दिल होता है ना, शीशा हो या दिल हो, आखिर टूट जाता है। किस तरह किस तरह टूटा है कमेंट करके बता देना मेरे को, ठीक है। तो जो दिल होता है ये कांच के जैसे होता है ना, और अगर आपने इससे, दिल का काम है पंप करना ब्लड को, और अगर आप इससे लव वगैरह मोहब्बत वगैरह काम कराओगे तो टूटेगा पक्का, गारंटी है। तो अगर आप दिल से लव वाला काम कराओगे तो ये कांच की तरह टूट जाएगा, कांच की तरह टूट जाएगा। लव से हो जाएगा पल्लव और कांच से हो जाएगा कांचीपुरम। अब आपका दिल टूटा है कि नहीं टूटा है, दुखी हो कि नहीं हो, छोड़कर गई कि नहीं गई, छोड़कर गया कि नहीं गया, उससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। पढ़ाई कीजिए, दिल विल सब ठीक हो जाता है। जब पैसा पास में आएगा, सरकारी नौकरी आएगी ना, अच्छे अच्छे दौड़े चले आएंगे आपके पास, ठीक है। चलिए अगला है राष्ट्रकूट। राष्ट्रकूट का है मान्य खेत। कैसे करोगे कि खेत में आपने कूट दिया किसी को, खेत में आपने कूट दिया किसी को, बस दिमाग ज्यादा मत लगाना, ठीक है। इस ट्रिक में ज्यादा दिमाग, बहुत बच्चे हैं बहुत दिमाग लगाते हैं खेत में, ठीक है। खेत में आपने कूट दिया किसी को, खेत से मान्य खेत, राष्ट्रकूट, कूट से राष्ट्रकूट। अगला है चालुक्य। अब जो चालुक्य हैं तीन प्रकार के होते हैं, कल्याणी, बादामी और बेंगी। तीन चालुक्य हैं। कल्याणी के चालुक्य की राजधानी है कल्याण और मान्यखेत। बादामी के चालुक्य का बादामी वातापी, बादामी वातापी, ठीक है। और बेंगी का है बेंगी, याद करने की तरीका दिक्कत नहीं है। गंगवंश की बात करोगे तो कुबताल और तलकंड जो है यहाँ की राजधानी है। अगला आता है पाल। जो पाल dynasty है, पाल वंश है, पाल dynasty का याद करने का तरीका है मुंगेर। कैसे याद करोगे?
कि जो बाल होते हैं बाल, अगर आपको बिल्कुल स्मार्ट बाल चाहिए, शानदार बाल चाहिए, काले बिल्कुल, है ना, तो आप मूंगफली का तेल लगाओ, ठीक है, मूंगफली का तेल लगाओगे तो आपके बाल अच्छे रहेंगे, है ना। लोग लगाते हैं, हमारे गांव में लगाते हैं मूंगफली का तेल। तो पाल से हो जाएगा गोबाल, पाल बाल, और मूंग से फली से हो जाएगा मुंगेर। याद करने का तरीका है। चौहान से कहा है आपका अजमेर। अब आता है परमार dynasty. परमार, जहां पर भयंकर नदियां होती, जैसे जबलपुर में एक जगह एक जगह है धुआंधार, जहां पर भेड़ा घाट है, जहां पर नर्मदा नदी पे वाटरफॉल बनाया गया है, धुआंधार वाटरफॉल है। वहां पर इतनी भरमार होती है लोगों की, इतनी भीड़ होती है, किसको? धुआंधार को देखने के लिए भरमार होती है लोगों की, धुआंधार को देखने के लिए बड़ी भरमार होती है। तो धार से हो जाएगा क्या? धारा, धार नगरी, और भरमार से परमार, भरमार से परमार। अगला आता है चंदेल, चंदेलों का खजुराहो और महोबा है। फिर आता है कलचुरी, कलचुरियों का त्रिपुरी है, जबलपुर का क्षेत्र जो है वहां पे त्रिपुरी कलचुरी की राजधानी थी। उसके बाद आता है गुलाम खिलजी, तुगलक, सैयद लोदी, कल वाली क्लास में कराया था। तो गुलाम खिलजी, तुगलक, सैयद लोदी, ये पांचों का पांचों का क्या हो जाएगा आपका? दिल्ली। गुलाम खिलजी, तुगलक, सैयद लोदी, इसकी ट्रिक मैंने कल वाली क्लास में कराई थी, तो उसमें जाके चेक कर लीजिएगा। और इनकी राजधानी क्या हो जाएगी आपका? दिल्ली हो जाएगी। और इनके फाउंडर कौन कौन है उसकी भी ट्रिक शानदार बताई थी मैंने। आ, कुमार जल गया खीर बना के, कुतुबुद्दीन ऐबक, जलालुद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, खिज्र खां और बहलोल लोदी। ट्रिक बताई थी पिछली वाली क्लास में, देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में। फिर आता है संगम, संगम की भी ट्रिक बताई थी, याद कीजिएगा, संस तू आ संगम सुलुभ तुलु अरवीडी, कल वाली क्लास में देख लीजिएगा। और उसके फाउंडर कौन है? हरिहर बुक्का, नरसिंह, वीर नरसिंह और तिरुमल, चारों dynasty का बताया था आपको। अब ये चारों dynasty की राजधानी भी कल बता दी थी मैंने। ये चारों में से जो संस तू आ, संस तू आ, संस तू आ मतलब संगम, सुलुभ, तुलुब, ये जो तीनों वंश हैं इनकी राजधानी विजयनगर है। और जो अरीवीडू है, अरीवीडू इसकी राजधानी क्या है? पेनुकोंडा। क्या है? पेनुकोंडा। कैसे करोगे आप? एकदम से जा रहे हो और एकदम से कहीं देखो, अरे ये तो एनाकोंडा है, अरे ये तो एनाकोंडा है, अरे अरीवीडू, एनाकोंडा, पेनुकोंडा। याद करने का तरीका है। कहीं अगर एनाकोंडा देख लोगे तो बेहोश जाओगे वहीं पे। अगला था मुगल, मुगल का हो जाएगा दिल्ली और आगरा। ये इंपॉर्टेंट dynasty है, याद कीजिएगा, इनकी राजधानियां मैंने आपको बता दिया। वीडियो लाइक जरूर कीजिए, चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और साथ ही साथ ये क्लासेस जरूर देख लीजिए। फिर से बोलता हूं, ऑल एग्जाम को फोकस करके पढ़ा रहा हूं, अगर पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से आपको फायदा होगा। दोपहर को 12 बजे करंट अफेयर्स पढ़ा रहा हूं, ईयरली दो साल का पूरा। रात को 10 बजे स्पेशल टॉपिक पढ़ा रहा हूं, बौद्ध रिलीजन, हड़प्पा सप्ताह, वैदिक सप्ताह और डीपीएसपी हो चुका है। और रात को 12 बजे ये वाली क्लास होती है स्पेशल की क्लास, जहां पे 15 20 25 मिनट का स्पेशल टॉपिक कराता हूं। ये तीनों क्लासेस आपको देखना है, ऑल एग्जाम को फोकस करके पढ़ा रहा हूं। मैं एक ब्लूप्रिंट लाया हूं, उसका वीडियो रिकॉर्ड हो चुका है, कल आपको दे दूंगा मैं कि ब्लूप्रिंट क्या है। कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं 14 अप्रैल, सॉरी माफ कीजिएगा, 17 अप्रैल 2023 से लेकर के 25 जुलाई 2023 तक का 100 दिन का प्लान बनाया हूं, gk खजाना मिशन 100। इन 100 डेज में आपको gk science current affairs computer all exam के लिए यूट्यूब में ही पढ़ा दूंगा। तो अब मैंने ये बताओ कि आज हो गई कौन सी 25 तारीख। अब ये 25 तारीख तो मैंने कितना पढ़ाया है आपको भाई, रिपोर्ट कार्ड होना चाहिए ना कि मैंने क्या कराया, ऐसे तो झूठ बोल दिया, हवा में तीर चला दिया, नहीं ना। बिल्कुल, इसके लिए एक रिपोर्ट कार्ड वीडियो बनाया है मैंने कि 13 अप्रैल को हमारी क्लास स्टार्ट हुई थी, 13 अप्रैल से 23 अप्रैल तक का, 23 अप्रैल 2023 तक, इन 10 दिनों में मैंने कौन कौन सी क्लासेस ली है, कौन कौन सा टॉपिक कवर हो चुका है हमारा और बहुत ही शानदार तरीके से कवर हुआ है, कहां पे क्या सब कुछ है, वो सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दे चुका हूं। वीडियो रिकॉर्ड कर दिया है, कल आपको मिल जाएगा लाइव, है ना, तो उसको आप देख लीजिएगा। और आगे एक वीक में हम क्या करने वाले हैं, क्या स्ट्रेटजी हमारी होगी, क्या प्लानिंग होगी, कैसे कैसे चीजों को हम अप्लाई करने वाले हैं, वो सारा का सारा आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। रिपोर्ट कार्ड पहली बार यूट्यूब के हिस्ट्री में आया कि कोई टीचर को यह बता रहा है कि मैंने सात दिन में क्या पढ़ाया, क्या ब्लूप्रिंट दिया मैंने, और अगले सात दिन में मैं क्या कराऊंगा, और एक महीने में हमारा क्या टारगेट है, दो महीने में हमारा क्या टारगेट है। हंड्रेड डेज ऐसे निकल जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा। दस दिन निकल गया, आप काउंट करोगे तो दस दिन निकल चुका है। तो हंड्रेड डेज बिल्कुल बने रहो। रात को दस बजे वाली क्लास देखिए, रात को बारह बजे वाली क्लास देखिए, और दोपहर को बारह बजे वाली क्लास, तीन क्लास देखते चलिए लगातार। बाकी शानदार तरीके से अपन पढ़ते चलेंगे। Bye bye, take care.